नागरिक्ता संशोधन कानून को चनौती देने वाली याचिकाओं पर आज सुप्रीम सुनवाई होने जा रहे हैं तो सुप्रीम कोट में सुनवाई होगी CAA को लेकर 69 याचिकाओं दाखिल की गई हैं जिस पर आज सुनवाई होनी है इस सुप्रीम सुनवाई पर सभी की निगाहें जिस पर CGI, S A. बोब्रे, जस्टिस बी आर गवाई, जस्टिस सूर्यकांद की बेंच सुनवाई करेगी तो तीन जजों की बेंच सुनवाई करेगी याचिका करताओं में कॉंग्रिस के नेता जैराम रमेश, AIM, AIM के अस्तदुदीन ओवेसी, टीमसी की मववा, मोहित्रा, RJD के मनोज्जा, जम्यतुलेमा हिंद, इंडियन यूनियन, मुस्लीम लीग शामिल है ज्यादतर याचिकाओं में धर्म के आधार पर शरणार्थियों को नाकृत्ता देने वाले कानून को समिनाम के खिलाफ बताया गया है तो याचिकाओं पर सुनबाई सुभा साड़े जारा बचे के करीब होगी, तो आज इस सुप्रीम सुनबाई पर सभी की निगाहें ठीकी होई है क्योंकि जिस तरह से नाकृत्ता संशोधन कानून को लेकर देश भर में जो कुछ रोग है उनकी तरह से नाराज की जाहिर की जा रही है और अब ये सुप्रीम कोर्ट में पूरा मामला पहुच गया है और आज सुप्रीम कोर्ट में 69 याचिकाओं पर सुनबाई होगी तो CAA पर दाखली याचिका पर आज सुनवाई होगी तो 69 याचिका एं सुप्रिम कोर्ट में CAA को लेकर लगाए गई हैं तो तीन जजों की बेंच इस याचिका को लेकर सुनवाई करेगी साड़ी ग्यारा बजे सुनवाई होगी तो क्या कुछ दलीले यहाँ पर रखी जा सकते हैं क्योंकि धर्म के आदार पर शर्णार्टियों को नागरिक्ता देने के किलाफ याचिका लगाई गई हैं तो किस तरह से यहाँ पर अपने दलीले रखी जा सकते हैं याचिका करताओं की तरफ से वो देखना होगा लेकिन दूसरी तरफ देश में अभी भी नागरिता संचोधन कानून को लेकर उबाल है और अब कॉंग्रस भी साफ कर चुकी है कि अब फीटी बच्चाओ और समिधान बच्चाओ मार्च जो है वो निकाला जाएगा तो सरकार के लिए कहीं न कहीं ये कानून चुनौती बनता हुआ दिख रहा है क्योंकि कुछ लोग पुर्जोर इसका लगातार विरोध कर रहा है और आप सुप्रीम कोट में सुप्रीम सुनवाई इसको लेकर